कोतवालिक शेत्र के होमगार्ड लाइन के समीब एक यूवक पर कुछ लोगों ने धारदार हतियारों से हमला कर घायल कर दिया यूवक को उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती किया गया है गयल शेहजाद ने बताया कि वह अंजुमन नगर निवासी वोकर सोमवार शाम करीब साथ बजी दिस्टान नाके से घर की और आ रहा था इसी दोरान नहर के समीब चार से पांच यूवक शराब के नशे में थे उन्होंने रोका और बहस करने लगे इस दोरान एक ने अपने पास मौजूद दराती से हमला कर दिया जिससे दाही ने हाथ में चोटाई अमजद ने बताया कि यूवकों से बचकरवा भागा और रागिरों की मदद से परीजनों को सूचना दी सहजाद के रिष्टेदार उसे अस्पताल लेकर पहुचे थाना प्रभारी ने बियल मंड़ोई ने बताया कि आमजद की शिकायत पर मामला दर्ज किया गया है तो संदिप्तों को हिरासत में लेकर पुष्टाच की जा रही है भारती नियूज के लिए खरगों से रजाक ख कर तरब तो उन्हें में चार पांचि इन पकाड़ां तरौ अनुन पकाड़ा पालवा थी है आत्माई कारन का रहा था रखा मिंको रस्ते में रोके नुन लागे था में तो केसे आए आप ना अब में में दोस्तों की बोला कि यह और संपिन को भूला कि था खी है नहीं सब्सक्राइब दोस्तों में लिते हैं किया नाम है तुम्हारा मेरा नाम सेजा थी कहा है कपकी कटना है यह श्याम सांथ बज़ेंगे पर चाहे नाम सेजा नगर के पास में हमकार कारी लेकिछ थी कग्या था जिस पर कि थाने परेफ ईफ एड़ेज गे अरुपी को जिला श्ताल में उट्छाने तु भिगा गया थी अना वेधक को नगोई आरोपी पकले हैं, इसमें आरोपी को रूदप की अगे subscribe now to most exciting channel ever